प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका आपके channel S R S learning में। बेटा ये हमारी हिंदी की बेटा फ़र्स्ट क्लास की Worksheet है। Worksheet की जो क्रम संख्या है वो है वन फिफ्टी, एक सौ पचास और जो हमारी दिनांक है वो है इक्कीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस, ठीक है। यहाँ पे अपना सेक्शन भी लिख लेना, कौन सा ए सेक्शन में पढ़ते हैं आप, बी में पढ़ते हैं, सी में पढ़ते हैं, डी में पढ़ते हैं या कोई और से भी में पढ़ते हैं तो वो यहाँ पे लिख लेना, ठीक है। और यहाँ पे अपना नाम और यहाँ पे अपने शिक्षक या शिक्षिका जो आपको पढ़ाती है उनका नाम आ जाएगा, ठीक है। शुरू करने से पहले बच्चों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि जिसने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो अभी जाके प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। तो शुरू करते हैं कि नमस्ते प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? ठीक है, आप सब स्वस्थ होंगे, यही हमारी दुआ है कि बच्चों आज हम आपके लिए कुछ चित्र लेकर आए हैं। आइए इन चित्रों के नाम बोलकर देखें। ये क्या है? उल्लू, उपहार, उपवन, उड़ान, ठीक है। तो ये क्या है, हमने जो हमने क्या है अपने शब्द पढ़े हैं तो हमने ये एक कॉमन चीज़ देखी, इसमें क्या है, ये सारे जो शब्द है ये किससे शुरू होते हैं? ऊ से। ये क्या होता है? छोटा ऊ, ठीक है। ये क्या होता है? छोटा ऊ। जैसे उल्लू, उपहार, उपवन, उड़ान, ठीक है। तो इन सभी चित्रों के नाम की बोलने वाली जो आवाज़ है वो क्या है? ऊ, ठीक है। इसको आप दोबारा से भी बोल के देख सकते हैं, उल्लू, उपहार, उपवन, उड़ान। अब ये क्या है, अब इसको लिखते कैसे हैं? सबसे पहले क्या है, ऐसे बनाना है हमें, ठीक है। फिर हमें इस तरीके से बनाना है, फिर हमें क्या है, इस पे डंडा लगा देना है। तो ये हमारा क्या बन जाएगा, ऊ। इसको आप क्या छोटा ऊ भी बोलते हैं आप इसको। अब क्या है बच्चों, इस चिन्ह को ध्यान से देखें, ये क्या है ऊ की, ये क्या है मात्रा होती है। हमने मात्राएं पढ़ी थी, जैसे हमारी आ की मात्रा ऐसी होती है, ऐसे ही हमारे ऊ की मात्रा कैसी होती है ये, ठीक है। अब फोर्थ क्वेश्चन क्या है कि कहानियों को पढ़िए और कहानी में आए ऊ की मात्रा के शब्दों को अपनी कॉपी में लिखिए। अब हमें क्या है, इसको कॉपी में लिखना है। पहले हम सबसे पहले क्या है, कहानी को पढ़ते हैं। कहानी का नाम क्या है, नटखट चुहिया। ये क्या है, नटखट चुहिया, ये जो आप देख रहे हैं। मुनिया बाजार गई, जो मुनिया है ये मुनिया है, ये बाजार गई। वह बाजार से नया कुर्ता लाई, उसका कुर्ता गुलाबी रंग का। तो जैसे आप क्या है टेबल, ये जो मेज देख रहे हैं ये क्या है, गुलाबी रंग का है कुर्ता, ठीक है। तो कुर्ता क्या है, गुलाबी रंग का कुर्ता लाई। एक चुहिया चुपचाप आई, वह कुर्सी पर चढ़ी और मुनिया कुर्ता कुतर गई। जो मुनिया है इसको कुतर गई, ठीक है। तभी मुनिया आ गई, चुहिया चुहिया भाग कर दुबक गई। जो कि जब एकदम क्या होता होता ना, एकदम आई और वो दुबक गई। मुनिया बहुत दुखी हुई क्योंकि भाई वो तो नया अपना कुर्ता लाई थी और उसका मनपसंद कुर्ता होगा, तो वो बेचारी जो मुनिया थी बहुत दुखी हुई। मुनिया को देख मुनिया को दुखी देखकर चुहिया बाहर आई और चुहिया ने कान पकड़कर माफ़ी मांगी, ठीक है। जो सबसे पहले तो जो अपनी गलती की माफ़ी मांग ले, हमें क्या उसे माफ़ कर देना चाहिए, ठीक है। हमें क्या है, जो कहानी पढ़ते हैं ना, हमें उनसे कुछ ना कुछ शिक्षा लेनी चाहिए, ठीक है। जो माफ़ी मांगना भी बहुत ही एक बड़ा काम है, ठीक है ना। तो जो उसने क्या है, माफ़ी मांगी। तो हमें इसमें करना क्या है, जिस जो भी ऊ की मात्रा के शब्द है ना, उसे हम कॉपी में लिख रहे हैं। जैसे आप मुनिया अपनी कॉपी में लिखेंगे, आप कुर्ता लिखेंगे, ठीक है, आप आप क्या है चूहिया लिखेंगे अपनी कॉपी में लिखने आपको कुर्सी लिखो, कुतर लिखो, दुबक लिखो, चूहिया लिखो, बहुत और दुखी, क्योंकि ये सारे जो शब्द हैं ये क्या है, ऊ की मात्रा वाले हैं, तो इसको आप अपनी कॉपी में लिख लेना साफ साफ, ठीक है। अब फिफ्थ क्वेश्चन कौन सा है कि शब्दों को जोड़कर पूरा कीजिए। जैसे दुनिया, इन्होंने पूरा करा। अब क्या है, कुटिया, इसको लगा देंगे, क्या है, कुट कुटिया, ठीक है, हमारा ये पूरा हो गया। ऐसे बुढ़िया पीछे लगेगा, बुढ़िया, ठीक है, इसको आप अपनी कॉपी में लिखे बना के पूरा। अब क्या है, चुइया, चू हिया हमने बना दिया, ऐसे आप लिख लें। और क्या है, गुड़िया, इसके पीछे ये सारे जो या है इन सब के पीछे लगेगा। अब क्या है, गुड़िया, इनको बेटा अपनी कॉपी में साफ साफ राइटिंग में आप लिखना, ठीक है, ये आपने बनाने ला, ठीक है। अब क्या, अब आप को लेके पढ़ लेते हैं। क्या है कि बच्चों को बताएं कि कैसे कहानी में चुईया ने मुनिया से माफ़ी मांगी। अपनी गलती के लिए दूसरों से मा, माफ़ी मांगने से हम अपने रिश्तों को मजबूत बना सकते हैं। बच्चों से पूछे कि क्या उन्हें कभी ऐसी घटना याद आई है तब उन्हें कोई गलती हुई हो और वो अपनी माफ़ी मांगना भूल गए हो, तो आप अपने बच्चों से पूछें और उन्हें समझाएं कि हमें माफ़ी मांगना, हमें शर्म नहीं करनी चाहिए, हमें माफ़ी मांगने वाला बहुत ही अच्छा इंसान होता है, ठीक है। तो बच्चों ये आपकी आज की Worksheet है, उम्मीद है आपको अच्छी लगी हो तो बेटा लाइक का बटन दबा के जरूर बताएं हमें। साथ में जिन बच्चों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है। और उन बच्चों का तहे दिल से शुक्रिया जो हमारी वीडियो देख रहे हैं, सराह रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं बच्चों आगे की ऐसी अच्छी सी Worksheet के साथ, ठीक है। बाय बच्चों।